Hello friends, welcome on our YouTube channel nursing dignity. Friends, जैसा कि जो आपको पता है, आपकी जो अपकमिंग NORCET के एग्जाम है, जो RRB के एग्जाम है और जो डी ट्रिपल एस बी और CHO के एग्जाम है, उसके लिए हम आपके लिए लेकर आए स्पेशल एमसीक्यू सीरीज। तो इसी सीरीज में आज का जो हमारा वीडियो है, इसमें हम जो आपकी gynecology है उसके क्वेश्चन को कवर करेंगे, जो कि एग्जाम में मोस्ट इंपोर्टेंटली रिपीटेड आपको देखने को मिलते हैं। हर एग्जाम के अंदर इनमें से इस पैटर्न पे एक क्वेश्चन आपको डेफिनेटली देखने को मिलता है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से कि क्वेश्चन फर्स्ट है हमारा, a 25 year old client believes she may be pregnant with her first child. She schedule an obstetric examination with the nurse practitioner to determine the status of her possible pregnancy and her last menstrual period begin on 20 May and her estimated date of conferment using Naegele's rule is। अब इसने पूछ लिया कि एक औरत है 25 साल की, जो नर्सिंग प्रैक्टिशनर है, उसके पास क्लिनिक में आती है और वो बोलती है कि उसका जो एलएमपी था, लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड था, वो आया था 20 मई को, तो उसे उसकी ईडीडी जाननी है, यानी estimated date of delivery. EDD का मतलब होता है, EDD stand for the, EDD का मतलब होता है dear estimated date of delivery. अब इसको जानने के लिए हम क्या करते हैं, हम यूज लेते हैं नेगलीज रूल फॉर्मूला, इसे हम बोल सकते हैं। अब जो इन्होंने था, इन्होंने बताया था कि जो ईडीडी होती है इसका मतलब होता है एलएमपी। एलएमपी के अंदर आपको ऐड कर देना है क्या, 9 मंथ 7 डेज, क्योंकि जो प्रेगनेंसी की ड्यूरेशन होती है वो जनरली मानी गई है 9 मंथ 7 डेज, तो इसको आपको एलएमपी के अंदर ऐड कर देना है। इसे बोलते हैं नेगलीज फॉर्मूला। फॉर्मूला थोड़ा अलग है, वो मैं आपको बताऊंगा, आपके लिए टिपिकल हो जाएगा। उसमें बोल रखा है कि जो एलएमपी है जितना दे रखा है उसके बाद में आप पहले उसमें 7 डेज ऐड करो, फिर उसका डेट चेंज कर दो, फिर उसके अंदर उसका जो ईयर है उसको एक साल आगे कर दो और उस, उसमें से 3 महीने माइनस कर लो, तो दोनों तरफ से कैसे भी कर लो बात सेम ही होती है। तो सबसे इजी फॉर्मूला यही है कि जो एलएमपी है इसके अंदर 9 मंथ 7 डेज ऐड कर लो, आपका आंसर आ जाएगा। तो इसमें सब जो मैंने आपको बताया ईडीडी, इस, इसका मतलब होता है एस्टिमेटेड डेट ऑफ डिलीवरी, और एलएमपी यानी लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड।
last menstrual period. और हमेशा याद रखना, क्वेश्चन में भी मैंने कवर कर लिया है, यदि किसी लेडीज ने बोल दिया कि my last menstrual period was begun, यानी शुरू हुआ था 20 मई को, और यहाँ पे ऐड कर देता कि खत्म हुआ कब, 27 मई को या 25 मई को, तो फिर आपके अंदर एक कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए कि मैं कौन सी डेट से इसे कैलकुलेट करूँ। Always LMP is calculated from its beginning date, इसकी फर्स्ट डे यानी इसके शुरुआती दिन से फर्स्ट डेट जो होती है उससे हमें एलएमपी को हमेशा कैलकुलेट करना है। लास्ट में वो चाहे से 20 के बाद में 25 दे 30 दे, आपको उससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए, आपको स्टार्टिंग से ही इसे कैलकुलेट करना है। आपको जो स्टार्टिंग डेट है उसके अंदर नेगलिज रूल का यूज करते हुए 9 मंथ 7 डेज ऐड कर देने हैं। तो समझते हैं इसके, तो हम इसको सॉल्व करते हैं क्वेश्चन को। इससे आपका पूरा टॉपिक है जो ईडीडी का वो कवर हो गया है। अब मैं यदि आपको 5 तरीके के क्वेश्चन कराऊं या एक क्वेश्चन में 5 तरीके के आपको क्वेश्चन बता दूं तो वो आपके लिए इजी रहेगा। साहब हमें दिया है एलएमपी कितना है, 20 मई, एलएमपी दिया हुआ है 20 मई। इसके अंदर हमेशा 7 डेज पहले जोड़ना, 7 डेज आप जोड़ोगे तो ये हो जाएगा 27 मई। अब क्या करना है, 27 है क्योंकि आप एग्जाम दे रहे हो और आपके जो एग्जाम का आजकल पैटर्न है थोड़ा चेंज हो गया, आपको आंसर के देने के अंदर इतना टाइम नहीं लेना है, आपको जल्दी आंसर देना है और ऐसे जो सिंपल क्वेश्चन आते हैं उनका आंसर बहुत जल्दी देना है ताकि आप जो बड़े क्वेश्चन हैं उनमें ज़्यादा टाइम दे पाएँ। इसलिए 27 तो आपको ऑप्शन में देख लेना है कि ऑप्शन में 27 कहाँ कहाँ दे रखा है, मार्च 27 दे रखा है और एक फेब 27 दे रखा है। हमारे पास 7 डेज जोड़ने के बाद में आया 27 मई। अब आपको इसमें क्या जोड़ना है, 9 मंथ। अब आप जब इसमें 9 मंथ ऐड करेंगे 27 मई के अंदर तो जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी एंड फरवरी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फरवरी। और 27 हमने पहले निकाल रखा है तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 27 February is her estimated date of delivery. यदि आप इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो डेफिनेटली आपका जो आंसर है कभी भी रॉन्ग नहीं होगा। इसी डेट के अंदर आपको 9 मंथ ऐड कर देना है तो ये हो जाएगा 27 फेब इसका हो गया आपका आंसर। चलते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है the nurse practitioner determines that a client's approximately nine week gestation. इसे अंडरलाइन कर लो। क्वेश्चन में आपको साथ के साथ में जो उसके मेजर पॉइंट है उन्हें माइंड में रखना है। इसने पूछ लिया कि नाइन वीक जेस्टेशन है। During the visit the practitioner informs the client about the symptoms of physical changes that she will experience during her first trimester such as option A है नोजिया वोमिटिंग, ऑप्शन बी है क्विकनिंग, ऑप्शन सी है लाइटनिंग और ऑप्शन डी है एब्डोमिनल एनलार्जमेंट। पहले आपको क्वेश्चन को पढ़ना है। इसमें पूछा है कि एक नाइन वीक की लेडी है, वो अपनी विजिट पे आती है, तो जो नर्सिंग ऑफिसर है उसको उसके जो भी प्रेगनेंसी के साइन एंड सिम्टम है उसके बारे में बताना है। तो फर्स्ट कंडीशन हमने यहाँ पे नोट कर ली थी कि नाइन वीक, नाइन वीक का मतलब हो गया, नाइन वीक का मतलब हो गया, आपको पता है कि जो प्रेगनेंसी होती है इसे हम डिवाइड करके रख देते हैं ट्राइमेस्टर के अंदर। ट्राइमेस्टर में हम इसे डिवाइड करते हैं। ट्राइमेस्टर में डिवाइड कैसे करते हैं आपको पता है कि ट्राइमेस्टर में हम इसे तीन ट्राइमेस्टर के अंदर डिवाइड करते हैं। एक हो गया ट्राइमेस्टर फर्स्ट, एक हो गया ट्राइमेस्टर सेकंड, ट्राइमेस्टर सेकंड और लास्ट हो गया साहब हमारा ट्राइमेस्टर थर्ड। जो नॉर्मल टोटल ड्यूरेशन है प्रेगनेंसी की वो हमने कितनी मानी थी? आप बोलोगे सर वो हमने मानी थी नाइन मंथ सेवन डेज, ये हमने मानी थी। अब इन नाइन मंथ सेवन डेज को हमने तोड़ दिया क्योंकि पूरी प्रेगनेंसी की ड्यूरेशन के अंदर अलग-अलग ट्राइमेस्टर के अंदर हमें अलग-अलग साइन एंड सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, अलग-अलग फिजियोलॉजिकल चेंजेस देखने को मिलते हैं उस प्रेग्नेंट लेडीज के अंदर। इसीलिए हमने इसे डिवाइड कर दिया तीन ट्राइमेस्टर के अंदर। फर्स्ट ट्राइमेस्टर कब से मानेंगे? कंसेप्शन, जब भी उसने कंसीव कर ली प्रेगनेंसी, इस दिन से लेकर के ट्वेल्व वीक ऑफ प्रेगनेंसी जो है it is considered as the trimester first. Second trimester कब से मानेंगे? बारह वीक तक हमने फर्स्ट को मान लिया, तो इससे मानेंगे थर्टींथ वीक, तेरहवें वीक से लेके dear thirteenth week to twenty eight week, कि थर्टींथ वीक से ट्वेंटी एट वीक जो होता है यहाँ तक होता है हमारा ट्राइमेस्टर सेकंड। इसके बाद में आता है ट्राइमेस्टर थर्ड। तो ट्राइमेस्टर थर्ड क्या हो जाएगा कि ट्वेंटी नाइन वीक, जो ट्वेंटी नाइन्थ वीक है इससे लेकर के twenty ninth week to pregnancy या डिलीवरी, सॉरी प्रेगनेंसी नहीं डिलीवरी, जब तक बेबी डिलीवर नहीं होता तब तक हम इसे मानते हैं ट्राइमेस्टर थर्ड। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर का माना कंसेप्शन से 12 वीक तक, सेकंड का माना थर्टीन वीक से लेकर के 28 वीक तक हम इसे कंसिडर करते हैं ट्राइमेस्टर सेकंड। और ट्राइमेस्टर थर्ड जो होता है it is consider from the twenty ninth week से डिलीवरी तक हम ट्राइमेस्टर थर्ड मानते हैं। इन ट्राइमेस्टर के अंदर हमें देखने को मिलते हैं अलग-अलग साइन एंड सिम्टम्स। क्या देखने को मिलते हैं? अलग-अलग साइन देखने को मिलते हैं और सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर है डियर, आपने इस क्वेश्चन में पढ़ना है कि यहाँ पे हमें क्या पूछा है। तो मैंने यहाँ पे अंडरलाइन क्या किया है, nine week, it means she is in her first trimester. जो लेडीज हमारे पास आई है वो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में आई है, तो जो नर्स प्रैक्टिशनर है उसे फर्स्ट ट्राइमेस्टर के साइन एंड सिम्टम बताएगी। अब आपको फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर कौन-कौन से फिजियोलॉजिकल चेंजेस होते हैं, कौन-कौन से साइन देखने को मिलते हैं और कौन-कौन से सिम्टम्स देखने को मिलते हैं, इसके बारे में पता होना चाहिए। तो जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर है इसके अंदर कुछ सिम्टम्स है, सभी की मैं बात नहीं करूंगा, अदरवाइज वीडियो लंबा हो जाएगा, लेकिन हम जब इसके बारे में पढ़ेंगे और ऑलरेडी मैंने पढ़ाया हुआ है, आप पहले की वीडियो में जाके देख सकते हैं कि जो चेंजेस ड्यूरिंग प्रेगनेंसी है इसकी वीडियो अभी लेटेस्ट ही अपलोड की थी मैंने, उसमें आपको देखने को मिल जाएंगे, सारा मैंने डीपली अच्छे से पढ़ाया हुआ है। बात करेंगे हम इसमें ओनली फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में डियर हमें देखने को मिलेगा, फर्स्ट ट्राइमेस्टर के अंदर जो जब प्रेगनेंसी कंसीव करती है एक लेडीज, तो उसके अंदर जो ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन हार्मोन होता है ये बढ़ जाता है, जो एच सी जी है इसका लेवल बढ़ता है। अब जब ये बढ़ जाता है तो उसके अंदर उसको अर्ज टू वोमिटिंग होने लग जाती है, नोजिया एंड वॉमिटिंग। आप देखना, और आपने मूवीज वगैरह में काफ़ी देखा भी होगा कि जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है उसके अंदर जो एच सी जी का लेवल है वो बढ़ता है, जिसके कारण जो प्रेग्नेंट लेडीज है उसके अंदर नोजिया वोमिटिंग हमें देखने को मिलेगा। दूसरा जो होता है उसके अंदर जो है देखने को मिलेगा frequency of urination, frequency of urination ये भी बढ़ जाती है। थर्ड हमें देखने को मिलेगा ये तो कॉमन सेंस की बात है। एमेनोरिया, जो उसकी मेंस्ट्रुअल साइकिल है उसका टेम्पररी सीजेशन हो जाना। I am saying temporary cessation, not permanent cessation, temporary cessation of the menstrual cycle because she gained pregnancy. It means उसके अंदर कंसेप्शन हो गया है, फर्टिलाइजेशन हो गया, उसके बाद में उसने प्रेगनेंसी कंसीव कर ली है, तो उसके अंदर देखने को मिलेगा amenorrhoea, nausea, vomiting, frequency of urination बढ़ जाती है। और देख लो साहब, बहुत सारे साइन है, हम मेन मेन की बात कर रहे हैं जो क्वेश्चन से रिलेटेड है, बाकी हम बात नहीं करेंगे। वेट गेन होता है। टोटल जो प्रेगनेंसी होती है इसके अंदर आपने पढ़ा होगा अराउंड 11 टू 12 केजी वेट गेन होता है। और इसमें इसको डिवाइड करें तो first trimester, second trimester, third trimester तीनों के अंदर वेट गेन होगा। तो जो टोटल प्रेगनेंसी है उसके अंदर 11 टू 12 केजी वेट गेन हमें देखने को मिलता है। तो क्वेश्चन को पढ़ते हैं, इसमें हमारे जो ऑप्शन दिए हैं वो है नोजिया एंड वॉमिटिंग। अब इसको देखते ही आपको टिक नहीं कर देना है, आपको नीचे तक भी पढ़ना है, क्या पता नीचे इससे भी अच्छा रीजन दिया हुआ हो तो फिर इसकी प्रायोरिटी कम हो जाएगी, उस जो ऑप्शन है उसकी प्रायोरिटी ज़्यादा हो जाती है, इसलिए आपको क्वेश्चन के ऑप्शन को अच्छे से पढ़ना है। नेक्स्ट दिया है क्विकनिंग। क्विकनिंग हम नहीं बोलेंगे क्योंकि क्विकनिंग जो होता है इसका मतलब होता है कि बच्चा जब फीटल मूवमेंट करता है, फीटल मूवमेंट, और यदि आपने मूवीज में देखा होगा तो बच्चा जो लात मारता है वो कब स्टार्ट करता है, तो ये हमें देखने को मिल जाता है 16 वीक टू 18 वीक, 16 से 18 वीक के अंदर क्विकनिंग देखने को मिलती है। यानी साहब 16 से 18 वीक का तो यहाँ पे कोई रिलेशन नहीं बन रहा, 16 से 18 वीक तो हमारे ट्राइमेस्टर सेकंड का साइन एंड सिम्टम बन गया। लाइटनिंग, लाइटनिंग का मतलब होता है कि जब थर्ड ट्राइमेस्टर होता है उसके अंदर जो पेल्विक कैविटी होती है उसके अंदर बेबी का जो हेड होता है वो चला जाता है, और एक जो लेडीज है, प्रेग्नेंट लेडी है, उसको एक कंफर्ट फील होता है, क्योंकि जैसे जैसे एब्डोमेन का एनलार्जमेंट होता है जो भी ऑर्गन्स होते हैं वो कंप्रेस होते हैं, जो डायफ्राम है वो ऊपर की तरफ आएगा तो जो रेस्पिरेशन है उसके अंदर थोड़ी डिफिकल्टी होती है, फ्रीक्वेंसी ऑफ यूरिनेशन बढ़ती है, मैंने बताया था। इसका कारण बता देता हूँ कि जब जैसे जैसे एब्डोमिनल एनलार्जमेंट होगा ब्लैडर कंप्रेस होता जाता है, इसके कारण जो प्रेग्नेंट लेडी है उसको बार-बार अर्जेंसी होती है, फ्रीक्वेंसी उसकी जो होती है यूरिन पास की वो बढ़ जाती है। तो जो लेडी है उसको कंफर्ट मिलता है, जो भी रेस्पिरेशन प्रॉब्लम आ रही थी उसके अंदर उसके कारण, क्योंकि उसको श्वास लेने में दिक्कत हो रही थी क्योंकि उसका जो पेट है वो एनलार्जमेंट हो रहा था, एब्डोमिनल एनलार्जमेंट के कारण उसका जो रेस्पिरेटरी सिम्टम है उनसे भी उसको रिलीफ देखने को मिलेगा। तो लाइटनिंग जो है it is mainly seen in the third trimester. तो साहब ये भी ऑप्शन में से हट जाएगा क्योंकि ये भी इसका रिलेवेंट आंसर नहीं हुआ।
एब्डोमिनल एनलार्जमेंट, एब्डोमेन का एनलार्जमेंट जब मैं आपको पढ़ाऊंगा, जो फीटल सॉरी जो फंडल ग्रिप होती है, जैसे जैसे फीटल जो ग्रोथ बढ़ती जाती है वैसे वैसे फंडल ग्रिप है, जो फंडल हाइट है वो भी इंक्रीज होती जाती है। तो जो एब्डोमिनल एनलार्जमेंट है ये मेनली सेकंड और थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर देखने को मिलेगा। सेकंड एंड थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर आपको ये देखने को मिलता है। तो हमारे पास सबका एक लॉजिकल रीजन आ गया कि ये क्यों हो सकता है और ये क्यों नहीं हो सकता है। तो इसका राइट आंसर तो हो जाएगा नोजिया एंड वॉमिटिंग। मैंने रीजन बताया कि 9 वीक यानी फर्स्ट ट्राइमेस्टर चल रहा है और न, जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर है इसके अंदर जो एचसीजी हार्मोन होता है, ह्यूमन कोरियोनिक गोनेडोट्रोपिन हार्मोन का लेवल बढ़ेगा, जिसके कारण उस प्रेग्नेंट लेडीज के अंदर नोजिया और वॉमिटिंग देखने को मिलेगा। Quickening active fetal movements that are seen at the 16 to 18 week of pregnancy and in question he asked about the 9 week. 9 week का मतलब हो गया फर्स्ट ट्राइमेस्टर। लाइटनिंग, लाइटनिंग का मतलब होता है कि जो भी रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम वगैरह होती है उससे रिलीफ देखने को मिलता है, क्योंकि जो फीटल हेड होता है, बेबी का जो हेड होता है वो पेल्विक कैविटी के अंदर चला जाता है, यानी नीचे की ओर चला जाएगा तो उसको थोड़ा कंफर्ट मिलता है। और इसके बाद में आता है एब्डोमिनल एनलार्जमेंट, जो मैंने आपको बताया मेनली जो एब्डोमिनल होता है, जो फंडल हाइट होती है वो सेकंड और थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर देखने को मिलती है। So right answer will be nausea and vomiting. चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि है a client is 6 week pregnant, एक लेडी है जो कि 6 वीक प्रेग्नेंट है। During her first prenatal visit she ask how much alcohol is safe to drink during pregnancy. The nurse response is, option A में है up to 1 OZ daily, up to 2 OZ daily या अप टू 3 OZ वीकली या नो अल्कोहल। पहले मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे भी आपको क्या अंडरलाइन करना है। आपको अंडरलाइन करना है कि जो लेडी है वो कितने वीक पे है, 6 वीक की है, ठीक है साहब। दूसरी बात है अंडरलाइन करने वाली चीज, फर्स्ट प्रीनेटल विजिट। अब आप बोलोगे सर प्रीनेटल विजिट क्या होती है, मैं इसी क्वेश्चन में इसके बारे में भी पढ़ाऊंगा। प्रीनेटल विजिट बोल दो या एंटीनेटल विजिट, एंटीनेटल विजिट यानी कब एक लेडीज ने जब प्रेगनेंसी कंसीव कर ली उसके बाद में उसे नीड होती है जब तक वो बेबी डिलीवर नहीं हो जाए, इन्हें इस केयर को हम बोलते हैं एंटीनेटल केयर।
यानी एक ऐसी specific care which is to be provided किसको, टू ए प्रेग्नेंट लेडी। कब से कब तक? From conception to delivery and after delivery also. Delivery के बाद में लेकिन वो हो जाती है फिर पोस्ट नेटल केयर। तो हम एंटीनेटल केयर की बात करें तो जब तक उसकी डिलीवरी नहीं होती है तब तक हम एक स्पेसिफिक केयर प्रोवाइड कराते हैं। और ये केयर किसके द्वारा प्रोवाइड की जाती है? By the health care provider. जो हेल्थ केयर प्रोवाइडर है वो विजिट करता है उस लेडीज के अंदर कोई भी एबनॉर्मलिटीज वगैरह हो जाती है उसे आइडेंटिफाई करता है, उसे देखता है, तो हम इसे बोलते हैं एंटीनेटल विजिट। और जो एंटीनेटल विजिट होती है ये अलग-अलग बोली गई, लेकिन डब्ल्यू एच ओ ने बोला तुम ज़्यादा नहीं कर सकते तो कम से कम चार विजिट तो करो। कब कब करो? फर्स्ट विजिट हो जानी चाहिए आपकी अप टू ट्वेल्थ वीक, क्योंकि कुछ कुछ लेडीज के अंदर अनअवेयरनेस के कारण डियर प्रेगनेंसी का पता नहीं चल पाता है। तो इसे कंसिडर किया कि ट्वेल्थ वीक के अंदर आपको पता हो लग जाना चाहिए कि ये लेडी प्रेग्नेंट है। इसका पता कैसे लगेगा? जो peripheral health care delivery system हमारा, वहां पे मैंने जब आपको कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग के क्वेश्चन सॉल्व करवाए थे उसमें बताया था आशा वर्कर होती है, उसका मेन काम यही होता है identification of the pregnant lady from the eligible couple. Eligible couple का मतलब क्या होता है कि ऐसे कपल जो कि मैरिड है या लिव इन के अंदर रह रहे हैं और वो एबल हैं रिप्रोडक्शन करने के लिए, तो उन्हें हम बोलते हैं एलिजिबल कपल। तो एक जो आशा वर्कर होती है उसके पास एलिजिबल कपल का रजिस्टर होता है और वो डेली विलेज के अंदर विजिट करती है और आइडेंटिफाई करती है कि कौन सी एलिजिबल कपल है, उनमें कौन है जो प्रेग्नेंट लेडी है, और उसे उसके ट्वेल्थ वीक तक यानी बारह वीक तक उसका रजिस्ट्रेशन कर लेना होता है। ये एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का भी रूल बोल सकते हैं, उसको बारह वीक तक आपको रजिस्टर करना है। इसके बाद में फर्स्ट विजिट हो गई साहब अप टू ट्वेल्थ वीक, दूसरी विजिट करो ट्वेंटी वीक, जब वो लेडी ट्वेंटी वीक पे हो तब उसकी विजिट करो, फिर उसकी विजिट करो थर्टी टू वीक पे, और लास्ट विजिट करो उसकी थर्टी सिक्स वीक पे। ये विजिट होती है, इन्हें हम बोलते हैं एंटीनेटल केयर या एंटीनेटल विजिट। इसके अंदर उसको जो भी रिक्वायर्ड इम्यूनाइजेशन होता है वो प्रोवाइड कराया जाता है। आयरन फोलिक एसिड की टेबलेट, क्योंकि जो सबसे मोस्ट कॉमन मॉर्बिलिटी जो होती है प्रेग्नेंट लेडी के अंदर इंडिया के अंदर वो होती है आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया। जो आयरन डेफिशिएंसी एनीमिया है मैं मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस से बता सकता हूँ, जब मैं विलेज लेवल पे काम किया मैंने, तब जो प्रेग्नेंट लेडीज होती थी ट्वेल्थ वीक पे हम जब रजिस्टर करते हैं तो उनका एच भी है, मोस्ट ऑफ लेडीज जो होती है उनका लेस देन इलेवन देखने को मिलता है, और कुछ कुछ लेडीज होती थी उनका तो सेवन से भी कम देखने को मिलता था। फिर इन्हें रजिस्टर करना पड़ता है, हाई रिस्क प्रेगनेंसी एक अलग से रजिस्टर होता है, उसके अंदर आपको इसको मेंटेन करना पड़ता है और इन्हें स्पेशल केयर और स्पेशल ऑब्जर्वेशन की नीड होती है, वरना इनके अंदर एमएमआर होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो जो आईएफए की टेबलेट होती है, जो कैल्शियम की टेबलेट होती है, वो हम देते हैं और इम्यूनाइजेशन करवाते हैं, जिसमें हम टीडी फर्स्ट देते हैं। पहले टीटी देते थे, अब लेकिन टीडी देने लग गए हैं, ये भी एक लेटेस्ट अपडेट है, इसको भी ध्यान रखना। टीडी फर्स्ट देते हैं और टीडी सेकंड इसको हम देते हैं। कब? जब हमें पता चल जाए कि ये लेडी है जो कि प्रेग्नेंट है और उसकी जो स्पेसिफिक एंटीनेटल केयर है वो हम स्टार्ट कर देते हैं और उसे हमें हेल्थ एजुकेशन देनी होती है। सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं यही बताना चाह रहा हूँ, क्योंकि एक लेडी जो कि प्राइमी ग्रेविडा यानी उसने फर्स्ट टाइम कंसीव किया है, she is totally unaware about the sign and symptom of pregnancy. उसको नहीं पता है कि प्रेगनेंसी के अंदर कौन कौन से साइन है, कौन कौन से सिम्टम्स है जो उसके अंदर देखने को मिल सकते हैं। तो हमें उसे स्पेशल हेल्थ एजुकेशन देनी है। यदि उसके अंदर नोजिया वोमिटिंग हो रहा है तो मुझे समझाना है it is a normal finding during the first trimester of pregnancy, don't worry about it, आपको परेशान नहीं होना है। तो हमें इसके साथ में एक एजुकेशन और देनी है। वैसे तो अल्कोहल किसी के लिए भी सेफ नहीं है। How much alcohol is safe during pregnancy? Alcohol pregnancy में देना ही नहीं होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा नो अल्कोहल। क्यों? क्योंकि यदि एक लेडी अल्कोहल कंज्यूम करती है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी तो it may harm to her developing foetus. उसका जो बेबी ग्रो हो रहा है उस तक को हार्म पहुँचा सकता है, फीटल अल्कोहल सिंड्रोम डेवलप कर सकता है। क्यों नहीं देंगे? क्योंकि ये डेवलप क्या करेगा, it develop the fetal alcohol syndrome, इसलिए ये टोटली कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है। जैसे मैंने आपको वैक्सीन के अंदर बताया था कि all live vaccine are contraindicated during pregnancy, same as alcohol is also contraindicated in complete duration या होल ड्यूरेशन ऑफ प्रेगनेंसी, किसी भी ट्राइमेस्टर में नहीं देना होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा नो अल्कोहल। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो कि है a thirty eight year old pregnant women, age दे दी, मतलब इसमें एज से रिलेटेड कुछ चीज हो सकती है, तो आपको एज को आपको हाईलाइट कर लेना है, माइंड के अंदर कर लेना है।
A 38 year old pregnant women visit her nurse practitioner for her regular prenatal checkup या एंटीनेटल चेकअप, और she is thirteenth week gestation, यानी इसका थर्ड ट्राइमेस्टर चल रहा है। आपको वीक्स देखते ही याद हो जाना चाहिए कि इसको कौन सा ट्राइमेस्टर चल रहा है। The nurse should be alert to which condition related to her age, यानी क्वेश्चन में ही हमसे उसकी एज से रिलेटेड पूछ लिया है। अब इसके ऑप्शन पूछ पढ़ते हैं कि साहब एज से रिलेटेड क्या पूछा है, तो ऑप्शन देखते ही आपको पता लगेगा उसने एज से रिलेटेड उसके अंदर प्रॉब्लम्स पूछ ली कि इस एज के अंदर और इस वीक की प्रेगनेंसी के अंदर एक लेडीज के अंदर कौन कौन सी प्रॉब्लम अराइज हो सकती है, डेवलप हो सकती है। ऑप्शन ए में दे दिया iron deficiency anaemia, option B में है sexually transmitted disease, option D C है इंट्रायूटेराइन ग्रोथ रिटार्डेशन, या ऑप्शन डी है प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन। अब आपको समझ लेना है कि पहली बात तो दे दी 38 ईयर, तो आपको माइंड में एक चीज याद रखनी है, अबाउट 35 ईयर यदि कोई लेडीज 35 ईयर से ज़्यादा ओल्ड है तो उसके अंदर हमें एक स्पेशल अटेंशन की नीड होती है, क्योंकि उसके अंदर बहुत सी कोमॉर्बिडिटीज होने के चांसेज डेवलप होते हैं। They are at high risk to develop the comorbidities as a normal lady, क्योंकि उनकी जो एज है it is more than 35 year. और दूसरा है कि वो थर्ड ट्राइमेस्टर के अंदर है, उसके अंदर कौन कौन सी डेवलप हो सकती है कंडीशन, इसके बारे में हमसे पूछ लिया। पहला दिया है iron deficiency anaemia. Last question में मैंने आपको बताया कि जब हम एंटीनेटल केयर देते हैं उसी टाइम पे आयरन की जो टेबलेट्स होती है, आयरन फॉलिक एसिड की टेबलेट होती है, वो प्रोवाइड करवाते हैं to prevent the iron deficiency anaemia. लेकिन इसमें क्या पूछा है, 30 वीक यानी थर्ड ट्राइमेस्टर का पूछा है, तो हम इसे स्पेसिफिक नहीं मानेंगे, हम आगे भी जाएंगे। ये हो सकता है, लेकिन क्या पता इससे भी अच्छा रिलेवेंट हमें रीजन मिल जाए। नेक्स्ट है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज। तो डियर सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज का प्रेगनेंसी से कोई रिलेशन नहीं होता है, क्योंकि ये किसी भी एज में हो सकती है, एज रिलेटेड नहीं होती है, ये कभी भी हो सकती है। जो अनप्रोटेक्टेड सेक्स है उसके कारण ये हो सकती है, तो इसे हम हटा देंगे ऑप्शन में से। नेक्स्ट है intrauterine growth retardation. Intrauterine growth retardation का भी एज से रिलेटेड कुछ भी जो लिंक है वो नहीं होता है। इंट्रायूटेराइन रिटार्डेशन किसी के अंदर भी हो सकती है, तो ये भी हटा देंगे। नेक्स्ट हमारा pregnancy induced hypertension PIH। जब मैं आपको इसको सेपरेटली पढ़ाऊंगा तब आपको इसको और भी अच्छे से बताऊंगा। जो प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन होता है, इसका मतलब होता है कि जो प्रेग्नेंट लेडीज है उसके अंदर जो हमें बीपी है वो देखने को मिलता है 140 बाई 90 से अबव। और ये जो डेवलप होता है मेनली 20 वीक ऑफ प्रेगनेंसी के बाद में देखने को मिलता है। अब इसे समझना, एक लेडीज आई मेरे पास 8 वीक ऑफ जेस्टेशन के ऊपर, उस टाइम मैंने उसको उसके वाइटल साइन मॉनिटर किए, तब उसका बीपी आ रहा था 124 बाई 84। और जैसे जैसे उसकी जो जेस्टेशनल एज है वो बढ़ती गई और वो जब आती है मेरे पास 26 वीक पे, तब उसका बीपी मुझे देखने को मिला 150 बाई 96, ये मान लो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा वेरिएशन आ गया है। तो मुझे माइंड में ये रिकॉल कर लेना है कि there may be chances of PIH यानी प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन। क्यों? क्योंकि उसके अंदर जब वो 8 वीक पे आई थी उसका बीपी था 124 बाई 84, लेकिन अब जब वो 26 वीक पे आई है तब उसका बीपी है 150 बाई 96। इट मीन्स वेरिएशन आया है, हाइपरटेंशन डेवलप हो गया है। तो यहाँ पे क्या है, जो मैंने बताया कि जो प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन है 20 वीक के बाद में हमें देखने को मिल सकता है। तो इसमें आप पढ़िए कि ए 38 ईयर है यानी एज रिलेटेड भी है, और मेनली ये एज रिलेटेड भी होता है, मोर देन 35 ईयर वाली जो बात होती है यहाँ पे इंप्लीमेंट होती है साहब। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, डी, प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन के लिए हमें अलर्ट रहना होगा, क्योंकि iron deficiency anaemia pregnancy gain के टाइम पे भी हो सकता है। एक जो एडोलेसेंट गर्ल होती है उसके अंदर भी एनीमिया हमें देखने को मिलता है, और ज़रूरी नहीं है कि वो प्रेग्नेंट ही हो, वो नॉन प्रेग्नेंट भी हो सकती है। सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज मैंने आपको बताया कि ये कभी भी डेवलप हो सकती है, इसका एज रिलेटेड कोई फैक्टर नहीं होता है। इंट्रायूटेराइन ग्रोथ जो रिटार्डेशन है it is not age related. तो इसका राइट आंसर जो होगा वो होगा प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन। चलते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Diabetes during pregnancy requires tight metabolic control of glucose levels to prevent perinatal mortality. When evaluating the pregnant client, the nurse knows the recommended serum glucose range during the pregnancy is, यानी एक प्रेग्नेंट लेडी है उसके अंदर डायबिटीज डेवलप होने के चांसेस हो सकते हैं। तो एक जो नर्स है उसको पता होना चाहिए कि normal total level of glucose कितना होता है ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी। क्वेश्चन चाहे से 10 लाइन का है, आपको उसके अंदर से उसका कंक्लूजन निकालना है कि एग्जामिनर हमसे पूछना क्या चाहता है। चाहे से वो 10 लाइन में पूछे या 50 लाइन में पूछे, पूरी कहानी लिख दे तो भी आपको ओनली एंड ओनली कंक्लूजन निकालना है। तो इसका क्वेश्चन का कंक्लूजन यही निकल रहा है कि जो नॉर्मल सीरम ग्लूकोज लेवल कितना होता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। पहले हम बात कर लेते हैं कि नॉर्मल ग्लूकोज सीरम लेवल होता कितना है। ऑप्शन पढ़ते हैं पहले।
ऑप्शन ए है 70 mg पर DL to 120 mg पर डीएल, ये तो होता है नॉर्मल सीरम ग्लूकोज लेवल, हमें सबको पता है normal serum glucose level. 100 to 200 ये अबनॉर्मल में आ गया, 40 टू 130 ये भी अनरिलेवेंट है, 90 टू 200 ये भी अनरिलेवेंट है। राइट आंसर तो इसका होगा 70 टू 120। ये नॉर्मल पर्सन के अंदर भी और चाहे वो प्रेग्नेंट हो या नॉन प्रेग्नेंट हो उसके अंदर हमें देखने को मिलता है, जो कि नॉर्मल सीरम ग्लूकोज लेवल हम इसे बोल सकते हैं, ये होता है 70 टू 120 mg पर डीएल। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। क्वेश्चन में क्या पूछा था? डायबिटीज ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। प्रेगनेंसी के दौरान यदि किसी लेडीज के अंदर डायबिटीज हो जाती है, इस कंडीशन को हम बोलते हैं जेस्टेशनल डायबिटीज। जो जेस्टेशनल डायबिटीज होती है it may harm to both mother and developing foetus. जो मदर है उसे भी हार्म पहुंचाती है और जो डेवलपिंग फीटस है इसे भी हार्म पहुंचाती है। कौन? जेस्टेशनल डायबिटीज। तो इसमें पूछा था कि एक लेडीज है जिसके अंदर डायबिटीज हो सकती है, जिसे हमने क्या नाम दिया, जेस्टेशनल डायबिटीज जिसे बोलते हैं। तो इसको रिक्वायर है tight metabolic control of glucose, यानी ग्लूकोज का लेवल हमें कंट्रोल रखना पड़ेगा, अदरवाइज किस लिए, टू प्रिवेंट पेरीनेटल मोर्टेलिटी। जो पेरीनेटल मोर्टेलिटी है यानी शुरू में बिफोर जो कंसेप्शन है, ड्यूरिंग डिलीवरी और आफ्टर डिलीवरी, तीनों टाइम पे हमें मोर्टेलिटी देखने को मिल सकती है। तो जब हम उस प्रेग्नेंट लेडीज का ब्लड ग्लूकोज मॉनिटर कर रहे हैं तो हमारे माइंड में सेट होना चाहिए कि what is the normal serum glucose level in a pregnant lady. तो उसका आंसर हमने बताया वो होता है 70 टू 120 mg पर डीएल। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। A client has been diagnosed as being pre-eclamptic. The physician orders magnesium sulfate. Magnesium sulfate is used in the management of preeclampsia for, यानी एक प्रेग्नेंट लेडी है जिसके अंदर हुआ है प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन PIH, जो हमने लास्ट क्वेश्चंस में पढ़े थे। इसके दो टाइप होते हैं, एक होता है प्री एक्लेम्पसिया एक होता है एक्लेम्सिया। तो यहाँ पे पूछा है प्री एक्लेम्सिया के बारे में। तो जो फिजिशियन है उसने ऑर्डर किया मैग्नीशियम सल्फेट। जो मैग्नीशियम सल्फेट होती है ये प्री एक्लेम्सिया को कैसे रोकती है, हमसे क्वेश्चन में ये पूछा गया है। ऑप्शन ए में दिया है साहब प्रिवेंशन ऑफ सीजर्स करती है, सही बात है। प्रिवेंशन ऑफ यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन, जो मैग्नीशियम सल्फेट है वो यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शन को एक मिनिमम हद तक प्रिवेंट करती है, लेकिन अभी तक इसका कोई साइंटिफिक रीजन हमें देखने को नहीं मिला है, तो इसको हम हटा देंगे। सेडेशन, जो मैग सल्फेट है ये सेडेशन नहीं करती है। फीटल लंग प्रोटेक्शन, जो बेबी के लंग है इनका प्रोटेक्शन ये नहीं करती है। जो लेसिथिन होता है, जो सर्फेक्टेंट होता है, वो आपको पता है फीटल लंग के अंदर मैच्योरिटी लाता है, तो ये नहीं करती है। तो इसका राइट आंसर आपको पता है क्या होगा, वो होगा प्रिवेंशन ऑफ सीजर्स। लेकिन हमारे टॉपिक की बात करते हैं, मैंने बताया कि पीआईएच क्लासिफाइड किया गया दो तरीके में, एक हो गया प्री एक्लेम्सिया, एक हो गया एक्लेम्सिया। प्री एक्लेम्सिया मैंने बताया कि जब एक लेडी है उसके अंदर जो बीपी है उसका हो जाए 140 बाई 90 एम एम एच जी से ज़्यादा, it is known as the pre eclampsia. इसमें क्या बोले कि साहब जो बीपी है it can be 140 by 90 M M H G, ये तो होगा ही होगा, लेकिन साथ में इस जो लेडीज है इसके अंदर हमें देखने को मिलते हैं सीजर्स, और इस कंडीशन को हम बोल देते हैं एक्लेम्सिया। तो जो प्री एक्लेम्सिया है इसके जो ड्रग ऑफ चॉइस होती है, इनमें जो पीआईएच होता है इसमें जो हम देते हैं वो ड्रग ऑफ चॉइस होती होती है mag sulphate M G S O four. ये क्या करती है, ये उस लेडीज के अंदर जो सीजर्स आने के चांसेज है, यानी प्री एक्लेम्सिया अक्लेम्सिया में कन्वर्ट नहीं होना चाहिए साहब। अभी तो बीपी ही बढ़ा है, यदि अक्लेम्सिया में चला गया तो उसके अंदर सीजर्स भी हमें देखने को मिल सकते हैं। तो इन सीजर्स को आने से पहले ही इन्हें प्रिवेंट करने के लिए हम कौन सी ड्रग्स देते हैं, हम देते हैं ड्रग ऑफ चॉइस जो कि होती है मैग सल्फेट, मैग्नीशियम सल्फेट। और ये ड्रग क्या काम करती है साहब, ये प्रिवेंट करती है उस लेडीज के अंदर सीजर्स को आने से। जब सीजर्स नहीं आएंगे तो जो प्री एक्लेम्सिया है इसे हम एक्लेम्सिया वाली कंडीशन में जाने से इजीली बचा पाएंगे। इसलिए हम जो मैग सल्फेट देते हैं इसका जो मेन पर्पज जो होता है वो यही होता है कि to prevent that lady from being eclamptic and to prevent the seizures, कि उसके अंदर हम जो एक्लेम्सिया है उसे डेवलप होने से रोकेंगे। तो एक्लेम्सिया कब डेवलप होगा, जब सीजर्स भी हमें देखने को मिल जाएंगे। तो हम जो मैग सल्फेट है यदि उसके अंदर एडमिनिस्टर कर देते हैं तो उसके अंदर जो सीजर्स के चांसेस है वो रिस्क पूरी तरह से कम हो जाएगी।
चलते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which of the following findings would be abnormal in a postpartal women? Postpartal women के अंदर ऐसी कौन सी फाइंडिंग है जो कि एबनॉर्मल होगी? पोस्टपार्टल का मतलब होता है आफ्टर डिलीवरी। पहले तो आपको टर्मिनोलॉजी पता होनी चाहिए, तभी आप अच्छे से आंसर कर पाएंगे। आफ्टर डिलीवरी जो पीरियड होता है इसे हम बोलते हैं पोस्टपार्टम। पोस्टपार्टम। इसमें ऑप्शन ए दिया है चिल्स शॉर्टली आफ्टर डिलीवरी, कि उस लेडीज के अंदर जो चिल्स है वो देखने को मिलेगा, या पल्स रेट है वो हो जाती है 60 ब्रीथ पर beats per minute in morning on first post delivery day. Next हमें पूछा है urine output 3000 M L on the second day after delivery. और थर्ड पूछा कि an oral temperature is 101 degree Fahrenheit on the third day after the delivery. तो हमें उसके अंदर क्या पूछा गया है कि इनमें से कौन सी चीज़ है जो कि एबनॉर्मल है। तो डिलीवरी हुई है, उसके अंदर ब्लड लॉस हुआ है, तो डिलीवरी के अंदर क्या हो गया, ब्लड लॉस हो गया। जब ब्लड लॉस होता है डियर तो उसके अंदर चिल्स हमें देखने को मिलते हैं, क्योंकि जब ब्लड लॉस हुआ है तो जो वासो एक्टिव सिस्टम होता है वो एक्टिवेट होता है और जो वेसल्स होती है वो कॉन्स्ट्रिक्ट हो जाती है, क्योंकि ब्लड की बॉडी के अंदर थोड़ी कमी पड़ गई है, क्योंकि ब्लीडिंग हुई है ड्यूरिंग द डिलीवरी। इसलिए डिलीवरी के तुरंत बाद में चिल्स देखने को मिलते हैं। ये तो भाई नॉर्मल बात होगी, क्योंकि ब्लीडिंग तो होगी डिलीवरी के टाइम पे, क्योंकि जब बेबी डिलीवर होगा तब ब्लीडिंग होगी और जब प्लासेंटा डिलीवर होती है तब भी जो है ब्लीडिंग हमें देखने को मिलती है। तो ऑप्शन ए तो नॉर्मल बात हो गई, क्योंकि जो वासो एक्टिव सिस्टम है ये कंपनसेट करेगा और जो चिल्स है वो हमें देखने को मिलते हैं। और जब ये वासो एक्टिव होगा, मतलब उसकी वासो कॉन्स्ट्रिक्शन होगा, तो पल्स रेट हमेशा बढ़ती है, उसके अंदर जो पल्स रेट है वो इंक्रीज होगी। और यहाँ पे क्या पता है, पल्स रेट 60, नॉर्मल हम 72 टू 7200 मानते हैं, तो यहाँ पे तो बोल रहा है कि कम होगी, तो फर्स्ट पोस्ट डिलीवरी डे, तो ये भी नॉर्मल फाइंडिंग मानेंगे। अब आप बोलोगे सर उल्टा बता रहे हो आप, उल्टा नहीं है, क्योंकि मैंने यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन में आपको बताया कि उसके अंदर जो ब्लड लॉस है वो देखने को मिला है, इसलिए उसकी पल्स रेट हमें थोड़ी कम देखने को मिल सकती है। फर्स्ट पोस्ट डिलीवरी डे पे ये हमें कम देखने को मिलेगी, तो ये भी नॉर्मल फाइंडिंग हो गई। यूरिनरी आउटपुट 3000 एम एल है सेकंड डे आफ्टर डिलीवरी, तो जो प्रेग्नेंट लेडी है उसकी जब डिलीवरी हो गई पोस्टपार्टम वीमेन, उसके अंदर जो यूरिन आउटपुट होता है शुरुआती 48 आवर्स के अंदर हमें 2 से 3 लीटर तक देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पे कितना बताया 3000 एम एल यानी 3 लीटर। तो साहब ये भी नॉर्मल बात है। ऑप्शन अगला पढ़ते हैं कि एन ओरल टेम्परेचर कितना 101 डिग्री फ़ारेनहाइट और नॉर्मल हमारा कितना होता है 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट, लेकिन इसके अंदर टेम्परेचर बढ़ा हुआ है। और आपने पढ़ा होगा कि जो पायरेक्सिया होता है, जो फीवर होता है, वो साइन होता है इन्फेक्शन का। और ये लेडी है पोस्टपार्टम, इसमें भी थर्ड डे के बाद में देखने को मिला है। तो हमें देखना है कि जो फीवर बढ़ा मिल रहा है, जो टेम्परेचर बढ़ा हुआ मिल रहा है, ये हमें इंडिकेट कर सकता है अबाउट दी पीपीएच, कि उसके अंदर पीपीएच यानी पोस्टपार्टम हेमरेज के चांसेस हमें देखने को मिल सकते हैं, या और कोई भी रिलेवेंट इन्फेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। तो ये हमें एबनॉर्मल फाइंडिंग देखने को मिलती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी जो फाइंडिंग है जो हमें मिली है वो है फीवर। तो fever is an abnormal finding in a postpartum women, क्योंकि ये हमें इंडिकेट करता है कि उस प्रेग्नेंट लेडीज के अंदर may be there are chances of developing of the infection, कि उसके अंदर इन्फेक्शन के डेवलप होने के चांस भी हमें देखने को मिल सकते हैं। इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा कि an oral temperature of 101 degree Fahrenheit on the third day after the delivery. चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, जो है which of the following procedure is necessary to establish a definitive diagnosis of the breast cancer. जो ब्रेस्ट कैंसर है ये सबसे ज़्यादा होने वाला कैंसर देखा गया है लेडीज के अंदर, ये आपको पता होना चाहिए। इसका डेफिनेटिव डायग्नोसिस पूछा, यानी ऐसा डायग्नोसिस जिसको देखते ही हम कन्फर्म, सॉरी, जिसको देखते ही हम कंफर्म कर सकें कि हाँ उस पर्टिकुलर लेडीज के अंदर ब्रेस्ट कैंसर हो चुका है। ऑप्शन पढ़ते हैं साहब। ऑप्शन है डाईफेनोग्राफी, ऑप्शन बी है मैमोग्राफी, ऑप्शन सी है थर्मोग्राफी और ऑप्शन डी है ब्रेस्ट टिश्यू बायोप्सी। तो डाईफेनोग्राफी को हम बोलते हैं, अदर नाम इसका जानते हैं हम, वो होता है ट्रांस इल्यूमिनेशन। जो डाईफेनोग्राफी होती है ये भी ब्रेस्ट कैंसर को आइडेंटिफाई करने के लिए एक स्क्रीनिंग मेथड होता है। मैमोग्राफी आपको पता होगा, आपने पढ़ा होगा, ये भी एक स्क्रीनिंग मेथड होता है। थर्मोग्राफी भी स्क्रीनिंग मेथड होता है। इसके अंदर जो थर्मल जो डिवाइस होता है उसके थ्रू जो ब्रेस्ट टिश्यू होते हैं उन्हें हम एग्जामाइन करते हैं, उन्हें ऑब्जर्व करते हैं। और ब्रेस्ट टिश्यू बायोप्सी भी इसके अंदर क्या करते हैं, जो भी टिश्यू होता है उसकी बायोप्सी के लिए उसे लेते हैं और उसकी जो सैंपलिंग है उसके लिए भेज देते हैं और इससे हमें पता चलता है। तो इसका हमें पूछा है डेफिनेटिव डायग्नोसिस, कि ऐसा तरीका जो कि सबसे डेफिनेटिव है। तो जो डायफेनोग्राफी है जिसका मैंने अदर नाम बताया वो होता है ट्रांस इल्यूमिनेशन। ये भी तरीका तो है ब्रेस्ट कैंसर का, लेकिन ये डेफिनेटिव नहीं है। ये हमें इसके जो रिजल्ट है उससे हम कंफर्मेटरी डायग्नोसिस इसे नहीं बोल सकते हैं कि इसे हम कंफर्म कर सकें कि उस पर्टिकुलर लेडी को ब्रेस्ट कैंसर डेवलप हुआ या नहीं हुआ है। मेमोग्राफी भी है, लेकिन मेमोग्राफी के थ्रू भी हम नहीं कर पाते हैं, डेफिनेटिव डायग्नोसिस उसका हम कंफर्म नहीं कर सकते हैं। थर्मोग्राफी के थ्रू भी नहीं कर सकते हैं। तो right answer it will be D, breast tissue biopsy. जो उसके ब्रेस्ट टिश्यू है उसकी बायोप्सी, जो एफ एन ए सी भी कर सकते हैं हम, फाइन नीडल एस्पिरेशन साइटोलॉजी, उसके द्वारा भी हम पता लगा सकते हैं। तो it is the definitive diagnosis of the breast cancer. ये आपको याद रख लेना है, बहुत सी एग्जाम में आया हुआ ये क्वेश्चन है कि जो ब्रेस्ट कैंसर इसका डेफिनेटिव डायग्नोसिस जो होता है वो होता है ब्रेस्ट टिश्यू बायोप्सी। चलते हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। A couple is planning the conception for their first child. The wife whose normal menstrual cycle is 34 days in length correctly identifies the time that she most likely to ovulate if she state that ovulation should occur on the day. पहले इसमें क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि एक कपल है जो कि अपनी फैमिली प्लानिंग करना चाहते हैं फर्स्ट बेबी के लिए, लेकिन जो मदर है उसकी जो नॉर्मल टोटल ड्यूरेशन है मेंस्ट्रुअल साइकिल की वो है 34 डेज। अब हम जो एवरेज ड्यूरेशन मानते हैं, average duration of menstrual cycle ये हम मानते हैं 28 डेज, कि 28 डेज के बाद में जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो रिपीट हो जाती है। इसकी एवरेज ड्यूरेशन हमने निकाली मेंस्ट्रुअल साइकिल की, क्योंकि नॉर्मल ड्यूरेशन जो होती है वो 18 से 35 दिन तक मानते हैं, लेकिन यहाँ पे हम एवरेज निकालते तो 28 डेज हम इसे मानते हैं। इस लेडीज के अंदर 34 डेज की लेंथ दी गई है, तो उसका पूछा है कि उसके अंदर ओवुलेशन कब होगा, क्योंकि उन्हें ये जानना जरूरी है, क्योंकि जो ओवुलेटरी डेज होते हैं या डे ऑफ कंसेप्शन जिन्हें हम बोलते हैं, उसी के अंदर यदि वो इंटरकोर्स करेंगे तभी वो एक सक्सेसफुल जो प्रेगनेंसी वो गेन कर पाएगी। तो उनके अंदर ये नॉलेज होना चाहिए। तो ये नॉलेज कौन देगा? ये नॉलेज हम देंगे, क्योंकि हमें इसके बारे में पता होता है। तो जो ओवुलेशन होता है इसकी कहानी हम शुरू करते हैं। जो ओवुलेशन होता है ये होता है 14 डे। जो ओवुलेशन है ये मेंस्ट्रुअल साइकिल के 14 डेज के ऊपर हमें देखने को मिलता है। जो चौदहवां दिन होता है उसके ऊपर हमें देखने को मिलता है। कब की बात कर रहा हूँ? जब जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है इसकी ड्यूरेशन हमें देखने को मिलती है कितने दिनों की? 28 दिन की। यदि किसी की मेंस्ट्रुअल साइकिल 28 डेज की आ रही है तो उसका जो ओवुलेशन डे होता है it is 14 day of the menstrual cycle. लेकिन जो ओवुलेशन हम कैलकुलेट करते हैं इसकी जो तरीका होता है ये ऐसे नहीं होता है कि चौदहवें दिन पे ही होगा। इसका मतलब होता है कि जो नेक्स्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल है, यानी जो आने वाली मेंस्ट्रुअल साइकिल है उसके आने के 14 डेज पहले क्या होता है साहब, उसके 14 डेज पहले हमें देखने को मिलता है ओवुलेशन। ये कॉन्सेप्ट आपको याद रखना है। जो ओवुलेशन है ये जो भी मेंस्ट्रुअल साइकिल आने वाली है उसके 14 डेज पहले देखने को मिलता है। अब इस लेडीज के अंदर साइकिल की ड्यूरेशन ही 34 डेज है, तो हमें इसका आंसर निकालने के लिए क्या करना होगा, 34 डेज के अंदर से माइनस कर देने हैं 14 डेज, ना कि हमें फर्स्ट डे से काउंट करना है कि इसकी मेंस्ट्रुअल साइकिल है वो 34 डेज की है, लेकिन 14 डेज पे ही हमें जो ओवुलेशन वो देखने को मिलता है, तो इसका आंसर गलत हो जाएगा। आपको यही याद रखना है कि जो मेंस्ट्रुअल साइकिल चल रही है और जो नेक्स्ट मेंस्ट्रुअल साइकिल आने वाली है, उस आने वाली मेंस्ट्रुअल साइकिल के 14 दिन पहले, 14 डेज पहले होता है हमारा ओवुलेशन। तो हमें इस 34 में से माइनस कर देने हैं कितने, 14 डेज, क्योंकि तब हमें इसका आंसर निकल पाएंगे। तो इसका आंसर हो जाएगा 20। अब ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए में है 14 प्लस 2 डेज। यदि इसकी मेंस्ट्रुअल साइकिल की नॉर्मल टोटल ड्यूरेशन यदि होती, यदि वो 28 डेज होती तो हम इसे मान लेते कि ये 14 डेज हम कंसिडर कर सकते हैं। यदि 16 दिन है, इसका मतलब हो गया कि यदि इसकी नॉर्मल ड्यूरेशन होती वो 30 डेज की होती तो 16 राइट आंसर होता, लेकिन इसकी नॉर्मल ड्यूरेशन कितनी है, 34 डेज की है, तो इसका राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा 20 डेज। और आपको पता है प्लस 2 डेज रख दिया इन दिनों के अंदर यदि वो इंटरकोर्स करते हैं तो उनके अंदर जो प्रेगनेंसी है वो अपनी प्लान कर सकते हैं, सक्सेसफुल प्रेगनेंसी वो गेन कर पाएगी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि है 20 और प्लस 2 डेज, क्योंकि जो ओवुलेशन से पहले का दिन और ओवुलेशन के बाद का दिन इसे हम कंसिडर करते हैं पीरियड ऑफ जेस्टेशन या पीरियड ऑफ प्रेगनेंसी गेन करने का जो पीरियड होता है इसे हम मानते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, जो कि है 20। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। In performing the initial nursing assessment on a client at prenatal clinic, the nurse will know that which of the following alterations is abnormal during the pregnancy. कि जो एंटीनेटल या प्रीनेटल क्लिनिक है वहाँ पे एक प्रेग्नेंट लेडीज आपके पास आई है और आपने उसके अंदर कुछ फाइंडिंग देखी, तो आपको पता लगाना है कि इनमें से कौन सी फाइंडिंग एबनॉर्मल है। ऑप्शन ए में दिया है स्ट्राई ग्रेविडेरम, ऑप्शन बी में दिया है कोलेजमा, या ऑप्शन सी है डिसयूरिया और ऑप्शन डी है कोलेस्ट्रम। तो ऑप्शन ए है स्ट्राई ग्रेविडेरम। स्ट्राई ग्रेविडेरम जब मैंने आपको क्वेश्चन फर्स्ट या सेकंड पढ़ाया था उसमें मैंने आपको बताया था कि जो प्रेगनेंसी होती है इसे हम अलग-अलग ट्राइमेस्टर के अंदर डिवाइड करते हैं, trimester first, second and third. In trimester के अंदर स्पेसिफिक साइन और स्पेसिफिक सिम्टम्स हमें देखने को मिलते हैं उस पर्टिकुलर लेडीज के अंदर। तो जो लेडीज है उसके अंदर मैंने आपको कुछ साइन बताए थे, क्योंकि उसके अंदर 8 वीक का पूछा था तो मैंने अलग-अलग बताए थे। तो जो स्ट्राई ग्रेविडेरम होता है ये भी फर्स्ट ट्राइमेस्टर प्रेगनेंसी के अंदर हमें देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है, स्ट्रेच मार्क्स हमें देखने को मिल जाते हैं, इन्हें हम बोलते हैं स्ट्राई ग्रेविडेरम। इसमें क्या होता है, स्ट्रेच मार्क्स हमें देखने को मिलते हैं, कहाँ पे, एब्डोमेन के ऊपर, थाई के ऊपर और ब्रेस्ट के ऊपर। इसे हम बोलते हैं स्ट्राई ग्रेविडेरम। तो ये तो प्रेगनेंसी का साइन हो गया, ये एबनॉर्मल नहीं है, तो स्ट्राई ग्रेविडेरम एबनॉर्मल नहीं है। कोलेजमा, इसे हम बोलते हैं मास्क साइन ऑफ प्रेगनेंसी, यानी प्रेगनेंसी में एक झाइयां पड़ जाती है। आपको इजी वे में समझाऊं, कहाँ पे, जो हमारा फोरहेड है, जो अपर चिक्स है, यहाँ पे हमें जो झाइयां देखने को मिलती है, यानी ब्लैक मार्क देखने को मिलते हैं, ब्लैक स्पॉट्स हमें देखने को मिलते हैं। इस एक मास्क लाइक आपको अपीयरेंस देखने को मिलेगा over the forehead and upper cheeks. तो जो कोलेजमा it is also a sign of pregnancy, तो ये भी नॉर्मल बात है। स्ट्राई ग्रेविडम भी नॉर्मल हो गया साहब, कोलेजमा भी नॉर्मल हो गया। डिसयूरिया मैंने आपको बताया था कि प्रेगनेंसी के अंदर फंडल हाइट बढ़ती है, फंडल हाइट बढ़ने के कारण जो ब्लैडर है उसके ऊपर प्रेशर पड़ता है, जिसके कारण उस प्रेग्नेंट लेडीज के अंदर फ्रीक्वेंसी ऑफ यूरिनेशन देखने को मिलती है बढ़ी हुई, यानी उसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है यूरिनेशन की वो बढ़ जाती है। और साहब यहाँ पे बोलते हैं डिसयूरिया यानी डिफिकल्टी इन यूरिनेशन, तो ये हो सकता है। कोलेस्ट्रम, कोलेस्ट्रम का होता है फर्स्ट ब्रेस्ट मिल्क, जो फर्स्ट ब्रेस्ट मिल्क यानी ब्रेस्ट से फर्स्ट सेक्रेटेड जो मिल्क होता है it is called the colostrum, और ये प्रेगनेंसी के दौरान भी देखने को मिल सकता है, can be seen during the pregnancy. जो प्रेगनेंसी है उसके दौरान हमें देखने को मिल सकता है, इसे हम बोलते हैं कोलेस्ट्रम। तो साहब ये भी होगी नॉर्मल फाइंडिंग। लेकिन क्वेश्चन में हमसे क्या पूछा है, एबनॉर्मल फाइंडिंग बताओ, तो इसका राइट आंसर आपको पता है हो जाएगा, वो हो जाएगा option C, dysuria, difficulty in urination. ये एबनॉर्मल कंडीशन है, हो सकता है उसके अंदर ब्लैडर है उसके अंदर कोई इंपेयरमेंट आ गया हो, जो यूरेथ्रा है उसके अंदर कोई इंपेयरमेंट आ गया हो, या यूरिनरी सिस्टम के अंदर हमें कोई इंपेयरमेंट देखने को मिल सकता है। ये एबनॉर्मल फाइंडिंग है, बाकी सारी चीजें हैं these are normal during the pregnancy. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जो कि है डिसयूरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। A pregnant client comes to the office for her first prenatal examination at 10 week. She has been pregnant twice before. कि एक प्रेग्नेंट लेडी है वो हमारे पास आई एंटीनेटल एग्जामिनेशन के अंदर, 10 वीक की प्रेग्नेंट है जब हमारे पास आई है, और उसने बताया कि वो 2 बार पहले भी प्रेग्नेंट हो चुकी है, और the first delivery produced a viable baby girl at 39 week 3 years ago. The second pregnancy produced a viable baby boy at 36 week 2 years ago. Both children are living and well. Using the Gutpal system to record her obstetrical history, the nurse should record. इसमें हमसे पूछा है गटपाल। जो मेरा इस क्वेश्चन को लेने का मेन मकसद था वो था आपको गटपाल पढ़ाना। जो गटपाल होता है इसके द्वारा हम प्रेगनेंसी के अंदर कुछ चीजें असेस करते हैं। जी का मतलब होता है ग्रेविडा, उसकी हिस्ट्री को जानने का एक तरीका होता है ग्रेविडा। टी का मतलब होता है टर्म बेबी, पी का मतलब हो गया प्रीटर्म बेबी, ए का मतलब हो गया अबॉर्शन, एल का मतलब हो गया लाइव बेबी। अब देखो साहब कि एक प्रेग्नेंट लेडीज की हिस्ट्री, कौन सी history? Obstetrical history related to the pregnancy. उसकी जो प्रीवियस ऑब्स्टेट्रिकल हिस्ट्री है और जो प्रेजेंट ऑब्स्टेट्रिकल हिस्ट्री है उसको जानने के लिए एक सिस्टम बनाया गया जिसे हमने बोला गटपाल सिस्टम। इसका मैंने आपको मतलब बताया, G stand for the gravida, T stand for the term baby, P means pre term baby, A stand for the abortion and L means live baby. यानी एक लेडीज है उसका ग्रेविडा क्या है, ग्रेविडा का मतलब होता है नंबर ऑफ प्रेगनेंसी, कि एक लेडीज कितनी बार प्रेग्नेंट हुई उसके नंबर को हम बोलते हैं ग्रेविडा। टर्म बेबी का आपको सबको पता है कि बेबी बोर्न आफ्टर 36 वीक, ऐसे बच्चे जो 36 वीक के जेस्टेशन के बाद में जन्म लेते हैं they are known as the term baby. P का मतलब होता है प्री टर्म बेबी, ऐसे बच्चे जो कि 36 वीक से पहले या 36 वीक पे जन्म लेते हैं इन्हें बोलते हैं हम प्री टर्म बेबी। एक का मतलब हो गया अबॉर्शन, अबॉर्शन का मतलब हो गया जो भी बेबी है उसका अबॉर्शन हो गया, उसकी हिस्ट्री में जाननी है। एल का मतलब हो गया लाइव बेबी। अब हम क्वेश्चन को पढ़ते हैं और इसकी मार्किंग करते हैं कि एक प्रेग्नेंट लेडी हमारे पास आई, उसने बोला कि उसके दो पहले भी बच्चे हैं, इसका मतलब वो कितनी बार प्रेग्नेंट हुई। अब आप सबसे बड़ी गलती क्या करते हो, आप देखते हो कि उसके दो बच्चे हैं तो वो पहले दो बार प्रेग्नेंट हुई, आप कर दोगे इसका स्कोर कर देते हो जल्दी से जी टू और आपका आंसर हो जाता है गलत। क्वेश्चन को पढ़ो, जब वो हमारे पास आई है तब भी वो प्रेग्नेंट है, इसे भी आपको काउंट करना है, तो आपको काउंट करना पड़ेगा कि जी थ्री, क्योंकि जब हमारे पास आई है तब भी वो प्रेग्नेंट आई है। कितने वीक की प्रेगनेंसी है, 10 वीक की प्रेगनेंसी उसकी चल रही है, मतलब एक तो ये प्रेगनेंसी हम इसे काउंट कर लेंगे और इससे पहले उसके दो बच्चे हुए हैं, तो टोटल प्रेग्नेंट कितनी बार हुई वो, 3 बार प्रेगनेंसी हुई। टर्म बेबी कि उसके जो बच्चे हैं वो कितने हैं जो कि टर्म हैं और कितने बच्चे हैं जो प्री टर्म हैं। तो इसने बताया कि उसकी पहली डिलीवरी से उसको एक बेबी गर्ल मिली जो कि 39 वीक की थी, 39 वीक मीन्स टर्म बेबी, और जो दूसरा था वो था बेबी बॉय 36 वीक पे था, अब आपको यहाँ पे देख लेना है कि 36 वीक प्री टर्म, ऐसा बेबी जो या तो 36 वीक पे या 36 वीक से पहले जन्म लेता है उसे हम कंसिडर करते हैं प्री टर्म के अंदर। तो टर्म बेबी उसका हो गया एक, जो लड़की है वो टर्म है क्योंकि वो 39 वीक पे है, लड़का यदि 37 पे होता तो फिर टी टू आ जाता और पी जीरो आ जाता, लेकिन यहाँ पे 36 वीक पे जन्म ले लिया, मतलब प्री टर्म मानेंगे तो G three T one P one. तो यहाँ पे अब आंसर आपको यहीं पे मिल जाएगा थ्री वन वन। अबॉर्शन की हिस्ट्री इसने दी क्या? नहीं दी साहब, तो अबॉर्शन की हिस्ट्री हो जाएगी जीरो। और कितने बच्चे उसके जिंदा है? उसने बोला कि दोनों बच्चे मेरे आराम से हैं, अच्छी तरह से हैं, हेल्दी हैं, तो एल हो जाएगा। तो इसे बोलते हैं हम गटपाल स्कोर, जिससे हम अर्ली असेस, एक शॉर्ट असेसमेंट कर लेते हैं, ऑब्स्टेट्रिकल हिस्ट्री असेस कर लेते हैं, ऑब्स्टेट्रिकल हिस्ट्री कलेक्ट कर लेते हैं प्रेग्नेंट लेडीज की। यदि क्वेश्चन में वो पूछ लेता कि एक प्रेग्नेंट लेडीज आई, उसने यहाँ पे इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा चेंज कर देता हूँ, उसने आपको बताया सेम क्वेश्चन को मान लो कि प्रेग्नेंट लेडीज आई, दस वीक की प्रेग्नेंट है, दो बच्चे हैं, एक जो बेबी गर्ल थी वो थर्टी नाइन वीक पे हुई, एक बेबी बॉय थर्टी सिक्स वीक पे हुआ, और एक लड़का पहले एक जो बेबी था उसका जो एक डिलीवरी थी, सॉरी एक प्रेगनेंसी थी, वो अबॉर्ट करवानी पड़ गई। तो आपका यहाँ पे आंसर चेंज हो जाता। अबॉर्शन कब होगा? अबॉर्शन तब होगा कि जब वो प्रेग्नेंट हुई, उसने कंसीव किया, तो यहाँ पे जी थ्री की जगह आपका जी फोर हो जाता, टर्म बेबी एक हो जाता, प्री टर्म बेबी एक हो जाता, और अबॉर्शन कितना हो जाता? अबॉर्शन हो जाता आपका एक, और लिविंग बेबी कितने हो जाते हैं? टू। तो, तो इसका आंसर बदल जाता। तो आपको इसे अच्छे से याद कर लेना है। तो ये था आज का हमारा सेशन, जिसमें हमने मेनली बात की है हमारे जो ऑब्स्टेट्रिकल यानी जो gynecology के क्वेश्चन है इनकी एमसीक्यू की बात की है। अपकमिंग क्लासेज में हम और भी आपके लिए जो मोस्ट रिपोर्टेड और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट और रिपीटेड क्वेश्चन है उनकी सीरीज लेके आएंगे, तो हमारे साथ आप जुड़े रहिएगा। आपके कोई भी सजेशन हो कमेंट बॉक्स में हमें सजेस्ट कीजिएगा, और हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.